हेलो स्टूडेंट, geography की रिवीजन श्रृंखला में आपका स्वागत है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे भारत के भूगोल में। भारत के भूगोल के बारे में पढ़ते हैं कि इसकी क्या-क्या अवस्थिति है, क्या इसके बारे में सभी इस पर विस्तृत चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो भारत एक दृष्टि में देखते हैं कि भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है वो कौन-कौन से हैं और उन सबको एक सीक्वेंस वाइज देखते हैं, जिसमें आता है राष्ट्रीय पशु के बारे में। राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, राष्ट्रीय पुष्प कमल है और राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। इसी तरह राष्ट्रीय गान जनगणमन है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रीय भाषा हिंदी, राष्ट्रीय लिपि देवनागरी है और राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, राष्ट्रीय नदी गंगा है और राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन है। यह हमारे राष्ट्रीय चिन्ह है। जो बाघ है राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, राष्ट्रीय पुष्प कमल, राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ, राष्ट्रीय गान जनगणमन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रीय भाषा हिंदी है, राष्ट्रीय लिपि देवनागरी, राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है और राष्ट्रीय नदी गंगा एवं राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन है। ये हमारे राष्ट्रीय चिन्ह हैं। अब भारत को एक दृष्टि में देखते हैं कि भारत का देश का नाम, देश का नाम भारत है। इसके अन्य नाम है आर्यावर्त, जम्बूद्वीप, भारतवर्ष, हिंदुस्तान आदि हैं। इसकी राजधानी नई दिल्ली है। इसका भौगोलिक स्थिति उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। इसका अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश पर है। देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर पर है। इसकी मानक समय रेखा बयासी डिग्री तीस पूर्वी देशांतर जो इलाहाबाद के समीप नैनी के समय से के से होकर गुजरती है। इसके भौगोलिक विस्तार में इसकी लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, चौड़ाई पूर्व से पश्चिम की ओर उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। स्थलीय सीमा पंद्रह हजार एक सौ छः दशमलव सात किलोमीटर है और जलीय सीमा पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। भारत की जलवायु मानसूनी प्रकार की है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ पर किलोमीटर है और जो विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो परसेंट है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में स्थान इसका सातवां है और राज्यों की संख्या अट्ठाईस है एवं केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है। और कर्क रेखा पर स्थित आठ राज्य हैं, जिसमें आता है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम आता है। यह हमने एक दृष्टि में देखा। अब हम इसका भारत को एक उस मैप के माध्यम से देखते हैं, जिसमें देखते हैं इनकी राजधानी जैसे लद्दाख की लेह है, जम्मू कश्मीर श्रीनगर, हिमाचल प्रदेश शिमला, पंजाब और हरियाणा की चंडीगढ़ है, दिल्ली की नई दिल्ली है, उत्तराखंड का देहरादून, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, राजस्थान जयपुर, गुजरात गांधीनगर, मध्य प्रदेश भोपाल, बिहार पटना, झारखंड रांची, वेस्ट बंगाल कोलकाता, सिक्किम गंगटोक, असम दिसपुर, मेघालय शिलोंग, त्रिपुरा अगरतला, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, नागालैंड कोहिमा, इम्फाल मणिपुर, आइजॉल मिजोरम का आइजॉल, उड़ीसा की भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़ की रायपुर, मध्य प्रदेश की भोपाल और दादरा नगर एवं नागर हवेली एंड दमन एवं दीव की दमन सिलवासा, महाराष्ट्र की मुंबई, तेलंगाना की हैदराबाद और आंध्र प्रदेश की अमरावती, गोवा की पणजी, कर्नाटक की बेंगलुरु, तमिलनाडु की पुदुचेरी, तमिलनाडु की चेन्नई और कोलकाता की तिरुवनंतपुरम है। यह भारत की स्टेट एवं उसके केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी हमने राजधानी को देखा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसमें भारत के भूगोल के बारे में। भारत विश्व का प्राचीन एवं महान सभ्यताओं वाला देश है। इसकी सांस्कृतिक विभिन्नता अद्भुत है। दक्षिण एशिया में इसकी अवस्थिति हिमालयी पर्वतमालाओं के दक्षिण तथा हिंद महासागर के उत्तर में स्थित है। यह इसकी अवस्थिति को हमने मैप के माध्यम से देखा हुआ है। इसके पूर्वी तथा पश्चिमी किनारे पर क्रमशः बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर स्थित है। इसमें बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले देश की प्राकृतिक विविधता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है। इसके दक्षिणी पश्चिमी तट पर उष्णकटिबंधीय वन फैले हुए हैं जो पश्चिम में थार के मरुस्थल का विस्तार है। इसकी मुख्य भूमि में आठ डिग्री चार उत्तरी अक्षांश जो हमारे देश की दक्षिणी सीमा को बंगाल की खाड़ी से छः डिग्री चार उत्तरी अक्षांश के साथ निर्धारित करती है और यह सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री सात पूर्वी से संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर के बीच फैली है। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल जो जम्मू कश्मीर में अवस्थित है और इसका सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है जो ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। इसके उत्तर दक्षिण से उत्तर से दक्षिण की ओर बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर तथा पूर्व से पश्चिम तक उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर का विस्तार है और भारत की स्थलीय सीमा लगभग पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है तथा इसकी तटीय सीमा पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर जाती है। यह भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं जो विश्व के में सातवें स्थान पर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी का फैलाव भारत के तीन राज्यों में है। इसके अंतर्गत पुदुचेरी, यमन, कराईकल तथा माहे आते हैं, जिनमें माहे केरल की सीमा से, यमन आंध्र प्रदेश की सीमा से, कराईकल तथा पुदुचेरी तमिलनाडु की सीमा से में अवस्थित है। कौन सा? माहे केरल की सीमा से, यनम आंध्र प्रदेश की सीमा से, कराईकल और पुदुचेरी तमिलनाडु की सीमा पर अवस्थित है। भारत दक्षिण एशिया में क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा है, जबकि एशिया में भारत क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि में चीन के बाद दूसरे स्थान पर आता है। अगर इसके सीमावर्ती क्षेत्रों की बात की जाए तो इसके उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान व अफगानिस्तान है, उत्तर में चीन है, नेपाल एवं भूटान है और सुदूर पूर्व में म्यांमार तथा पूर्व में बांग्लादेश स्थित है। भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित मन्नार की खाड़ी तथा पाक संधि इन दोनों देशों को एक दूसरे से अलग करती है और भारत के अठारह राज्य या संघ शासित प्रदेश पड़ोसी देशों की सीमाओं को स्पर्श करते हैं। ये अठारह राज्य या संघ शासित प्रदेश पड़ोसी देशों की सीमाओं को स्पर्श करते हैं। विभिन्न देशों के मध्य सीमाएं हैं, जिसमें रेड क्लिफ जो सीमा रेखा है वह भारत और पाकिस्तान के मध्य है। मैकमोहन सीमा रेखा भारत एवं चीन के मध्य है। डुरंड रेखा पाकिस्तान व अफगानिस्तान के मध्य और त्रिपुरा की सीमा रेखा बांग्लादेश में शून्य सीमा रेखा के रूप में प्रदर्शित है।
यह इसकी भौगोलिक, अभी हमने इसका पॉलिटिकल मैप देखा है, या इसका फिजिकल मैप है, जिसमें हिमालय पर्वत, प्रायद्वीपीय पठार की सभी की स्थिति को दर्शाया गया है। कौन कौन से हिल्स हैं, कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं हैं, इन सबको बताया गया है, जो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट सभी के बारे में दिखाया गया है। अब पढ़ते हैं भारत के मानक समय के बारे में। भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को पूर्वी देश का मानक समय माना गया है। यह रेखा इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरती है और इस देशांतर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना गया है। भारत की अवस्थिति ग्रीनविच के पूर्व होने के कारण यहाँ समय ग्रीनविच के समय में साढ़े पाँच घंटे, पाँच घंटा तीस मिनट आगे रहता है। यहाँ उत्तर रेखा निम्न राज्यों से होकर जाती है, जिसमें उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश आता है, मध्य प्रदेश आता है, छत्तीसगढ़ आता है, उड़ीसा आता है, आंध्र प्रदेश आता है, बल्कि तेलंगाना नहीं आता है। तो यहाँ उत्तर रेखा पांच राज्यों से होकर जाती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। अब भारत की भौगोलिक संरचना एवं भू आकृतिक प्रदेश देख लेते हैं। भारत की भौगोलिक संरचना में प्राचीनतम एवं नवीनतम दोनों प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। एक ओर प्रायद्वीपीय भारत में जहां आर्कियन युग की प्राचीनतम चट्टानें पाई जाती हैं, वहीं दूसरी ओर मैदानी भागों में क्वाटरनरी युग की नवीनतम चट्टानें पाई जाती हैं। भूगर्भिक संरचना की उपयोगिता धात्विक तथा अधात्विक खनिज दोहन एवं मृदा के रूप में होती है। विभिन्न कलानुक्रम में निर्मित संरचना के कारण भारत की भूगर्भिक संरचना में पर्याप्त भिन्नता देखी जाती है। भारत के पड़ोसी देशों के साथ सीमा एवं उसकी लंबाई को देखते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है बांग्लादेश। बांग्लादेश की सीमा चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर है, जो भारत के पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम पांच राज्यों से संबद्ध है। फिर आता है चीन। चीन की सीमा तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर है, जो भारत के पांच राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में, जैसे लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में अवस्थित है। फिर आता है पाकिस्तान की कुल सीमा तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर है, जो भारत के चार राज्यों गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर में से संबंधित है। फिर आता है नेपाल। नेपाल राज्य की सीमा भी पांच राज्यों से, से संबद्ध है, जिस, जिस, जिसकी लंबाई एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर है, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड आते हैं। म्यांमार। म्यांमार की सीमा एक हज़ार छः सौ तैंतालीस किलोमीटर है, जो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर के साथ चार राज्यों से सीमा साझा करता है। फिर भूटान। भूटान की सीमा छः सौ निन्यानवे है, जो चार राज्यों से सीमा स्पर्श करता है, जिसमें आते हैं पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम आता है। अफगानिस्तान में सिर्फ एक केंद्र शासित प्रदेश से सीमा साझा करता है, वह लद्दाख है, जिसमें एक सौ छः किलोमीटर सीमा रेखा है। अब भारत की भूगर्भिक संरचना का विवरण देखते हैं, तो इसमें सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानों के बारे में पढ़ेंगे। आर्कियन क्रम की चट्टानों का निर्माण ग्रेनाइट और नीस के नीस चट्टानों से हुआ है, जो भारत की प्राचीनतम संरचना है, जिसकी उत्पत्ति गर्म गलित पैदाप या पदार्थ या मैग्मा के शीतलीकरण के द्वारा हुई है। यह प्रायद्वीपीय पठार की आधारभूत जीवाश्म रहित संरचना होती है, जो खनिज संसाधनों को भंडार की दृष्टि से महत्वपूर्ण है।
नीचे की परतों में मिलने के साथ ही जटिल संरचना होने के कारण इसका आर्थिक दृष्टि से दोहन अत्यधिक कठिन कार्य है, इसलिए इसकी संरचना को आर्थिक महत्व नहीं दिया गया। प्रायद्वीपीय पठार के अधिकांश क्षेत्रों में इस संरचना का विकास हुआ है, लेकिन दक्षिणी पर्वतीय क्षेत्र बुंदेलखंड नीस तथा पश्चिमी बंगाल नीस में इस संरचना का सर्वाधिक विकास हुआ है। यहाँ तक कि हिमालय पर्वत की जड़ों और अरावली पर्वत की आधारभूत परतों में भी यह संरचना मिलती है। भारत की जो भूगर्भिक संरचना है उसमें ऊपर का जो भाग है वह पैलियोजोइक क्रम का है, जिसमें सभी धारवाड़ क्रम, कुडप्पा क्रम, दक्कन ट्रैप, आर्कियन क्रम, जड़ोल और विंध्य क्रम सभी की अवस्थिति को दिखाया गया है। गोंडवाना और टर्सरी की, जिसमें धारवाड़ क्रम की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का आर्कियन संरचना में भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन द्वारा प्राप्त अवसादों के निक्षेपण से धारवाड़ संरचना का विकास हुआ है, जो जीवाश्म रहित प्राचीनतम अवसादी चट्टानों से बनी होती है और इसका सर्वाधिक कार्यांतरण हुआ है। इसमें खनिज संसाधनों के भंडार और उत्पादन की दृष्टि से इस संरचना का आर्थिक महत्व है। कर्नाटक के धारवाड़ जिले में इस संरचना का सर्वाधिक विकास हुआ है और इसके अतिरिक्त आता है छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र, अरावली पर्वत और शिलोंग पर्वत में भी इस संरचना का विकास हुआ है। धारवाड़ क्रम की चट्टानें परतदार चट्टानें होती हैं जिसमें जीवाश्म का अभाव होता है। यही कारण है कि खनिज तेल और कोयले का अभाव होता है। धारवाड़ क्रम की चट्टानों को आर्थिक दृष्टि से अधिक महत्वपूर्ण है, जिसमें कई प्रमुख खनिज जैसे लोहा, सोना, मैंगनीज, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन और सीसा आदि पाए जाते हैं। कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बारे में, कुडप्पा क्रम की चट्टानें आर्कियन और धारवाड़ संरचना में भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन के कारण प्राप्त अवसादों के निक्षेपण से कुटप्पा का संरचना का विकास हुआ है। इन चट्टानों का रूपांतरण धारवाड़ क्रम की चट्टानों की तुलना में कम हुआ है। यह भी जीवाश्म रहित अवसादी चट्टानों से निर्मित होती हैं, जिनमें चूना पत्थर का सर्वाधिक भंडार होता है। कुडप्पा चट्टानें यह आंध्र प्रदेश के में सर्वाधिक इनका विकास हुआ है और इसके अलावा यह छोटा नागपुर क्षेत्र में अरावली पर्वत श्रृंखला में भी इनकी संरचना का विकास हुआ है और इनमें बलुआ पत्थर तथा चूना पत्थर और संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है। अब आती हैं विंध्यन क्रम की चट्टानें। इन चट्टानों का निर्माण कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ, जिसमें कुडप्पा संरचना के बाद विकास के बाद अवसादों के निक्षेपण से विंध्यन संरचना का विकास हुआ, जो लाल बलुआ पत्थर और चूना पत्थर चट्टानों से निर्मित संरचना है, जिसमें जीवाश्म के प्रमाण मिलते हैं लेकिन धात्विक खनिजों का अभाव है। भवन निर्माणकारी पदार्थों के भंडार के कारण इसका आर्थिक महत्व और इसका सर्वाधिक विकास विंध्यन पर्वत क्षेत्रों में हुआ है। अब आता है गोंडवाना क्रम की चट्टानें। गोंडवा क्रम की चट्टानों का निर्माण ऊपरी कार्बोनिफेरस काल से लेकर जुरासिक काल तक हुआ है तथा कार्बोनिफेरस परमिनियम युग में भू संचलन द्वारा धसाव की प्रक्रिया से संरचनात्मक बेसिन का निर्माण हुआ, जहां कार्बनिक अवसादों का निक्षेपण होने के कारण गोंडवाना संरचना का विकास हुआ, जो कोयला भंडार की दृष्टि से भारत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। और जिन घाटियों में इस संरचना का विकास हुआ है उन्हीं घाटियों का संबंध वर्तमान समय में दामोदर, सोन, महानदी, नर्मदा और गोदावरी नदी बेसिन से हुआ है। और इस संरचना में भारत की ऊर्जा की आवश्यकता का आधार है, जो भारत के 98% कोयला भी इसी संरचना में पाया जाता है। छोटा नागपुर के पठार में दामोदर नदी बेसिन कोयला भंडार की दृष्टि से भारत का सबसे महत्वपूर्ण स्थल रहा है।
अब पढ़ते हैं दक्कन ट्रैप की चट्टानों के बारे में। दक्कन ट्रैप का निर्माण क्रेटियस से लेकर इयोसीन काल तक माना जाता है। इस संरचना का विकास लावा प्रवाह के फलस्वरूप सीढ़ीनुमा आकृति के रूप में हुआ है तथा क्रिटेशियस युग में शांत दरार प्रकार की ज्वालामुखी प्रक्रिया द्वारा बेसाल्ट चट्टान में निर्मित संरचना का विकास हुआ। दक्कन ट्रैप बेसाल्ट एवं डोलोमाइट चट्टानों से निर्मित है और इन चट्टानों के विखंडन से ही काली मिट्टी का निर्माण होता है। और इस संरचना का सर्वाधिक विकास महाराष्ट्र के दक्कन ट्रैप क्षेत्र में हुआ है। इसके अतिरिक्त गुजरात के काठियावाड़ प्रायद्वीप, मध्य प्रदेश के मालवा का पठार, गुजरात की राजमहल पहाड़ियाँ, तेलंगाना का पठार, तमिलनाडु को कोयम्बटूर मदुरई पठार, कर्नाटक के बेंगलुरु मैसूर पठार में भी बेसाल्ट चट्टान की निर्मित संरचना पाई गई है। टर्सरी क्रम की चट्टानों के बारे में, टर्सरी क्रम की चट्टानों का विकास कश्मीर से लेकर असम तक है और इस क्रम में चट्टानों का निर्माण इयोसेन काल से प्लायोसेन काल तक हुआ है और इस कालक्रम में हिमालय पर्वत श्रृंखला का निर्माण हुआ है। टर्सरी क्रम की चट्टानों में उत्तर पूर्वी भारत और जम्मू एवं कश्मीर में निम्न स्तरीय कोयला पाया जाता है, जो हिमाचल प्रदेश एवं गढ़वाल हिमालय में चूना पत्थर के निक्षेप पाए जाते हैं। क्वाटरनरी क्रम की चट्टानों के बारे में, यह चट्टानें मैदानों क्षेत्रों में पाई जाती हैं, जो पुराने जड़ोल मृदा जिन्हें बांगर कहते हैं, इनका निर्माण मध्य एवं ऊपरी प्लेस्टोसीन काल में हुआ है, जबकि नवीन जलोढ़ का निर्माण खादर जिन्हें कहा जाता है का निर्माण प्लेस्टोसीन से वर्तमान काल तक जारी रहा है। कश्मीर घाटी का निर्माण प्लेस्टोसीन काल में ही हुआ है तथा थार के मरुस्थल में भी प्लेस्टोसीन काल के निक्षेप मिलते हैं। तो यहाँ पर हमने भारत की जो भौगोलिक संरचना है उनके भूआकृतिक प्रदेशों के बारे में देखा, जिसमें पड़ी हैं आर्कियन क्रम की चट्टानें जो ग्रेनाइट और नीस से निर्मित होती हैं, यह भारत की प्राचीनतम संरचना है। फिर आती है धारवाड़ क्रम की चट्टानें, जो यह आर्कियन क्रम की संरचना के बाद भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों के अवसादों के निक्षेपण से धारवाड़ संरचना का निर्माण हुआ, जो जीवाश्म रहित है और आर्कियम आर्कियन क्रम की चट्टानों में आर्थिक दृष्टि से इनका दोहन अत्यधिक कठिन कार्य है। फिर आता है कुडप्पा क्रम की चट्टानें, यह जीवाश्म रहित अवसादी चट्टानों से निर्मित संरचना है, जिनमें चूना पत्थर का सर्वाधिक भंडार पाया जाता है। फिर आती है विंध्यन क्रम की चट्टानें, जो विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण भी कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ, जिसमें अवसादिक निक्षेपण से विंध्यन संरचना का विकास हुआ। फिर आता है गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण, चट्टानों का निर्माण ऊपरी कार्बोनिफेरस काल से जुरेसिक काल के मध्य हुआ, जिसमें कोयला भंडार की दृष्टि से यह भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र रखती है, जिसमें विश्व भारत का 98% कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानों से मिलता है। फिर आता है दक्कन क्रम की चट्टानें, जो क्रिटेशियस काल से लेकर इयोसीन काल तक मानी जाती हैं, जिनका विकास लावा प्रवाह के फलस्वरूप हुआ है, जिनका सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र में, में इसका क्षेत्र का विस्तार में है। फिर आता है टर्सरी क्रम की चट्टानों का विकास कश्मीर से कर, से असम तक हुआ है, जो इयोसीन काल से लेकर प्लायोसीन काल में है और यह हमारा पर्वत श्रृंखला में इनका निर्माण हुआ। फिर आती है क्वाटरनरी क्रम की चट्टानें, जो जिनकी संरचना में मैदानी क्षेत्रों में पाई जाती हैं, जिनमें पुराने जलोढ़ मृदा जिन्हें बांगर कहा जाता है, जिनका विस्तार मध्य एवं ऊपरी प्लेस्टोसीन काल में हुआ, जबकि नवीन जलोढ़ मृदा का जिसे खादर कहा जाता है, जिनका निर्माण प्लेस्टोसीन से वर्तमान काल तक जारी रहा। और कश्मीर घाटी का निर्माण भी प्लेस्टोसीन काल में ही हुआ और थार के मरुस्थल में भी प्लेस्टोसीन काल के निक्षेप मिलते हैं। यहाँ पर हमारा ये वाला टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।